अक्री चरन का ये रन लगातार जारी है सबसे पहले अपने दर्शकों को दिखाते हैं कि इस वक्त जो वोट परसंटेज दर्ज किया गया है नौ बज़े तक का वोद आप देख रहे हैं जिसमें आप देखिए देवरिया में नौ बज़े तक का बारा प्रतिशत का मदान हो कुशी नगर में भी 13.5 प्रतिशत मदान हो चुका है गाजीपूर महतपून सीट 13.8 प्रतिशत का मदान यहां भी हुआ है साथी घोसी में भी 9 बज़े तक 13.4 छे प्रतिशत वोटिंग हो चुकी है महाराज गंज 14.37 फीजदी वोटिंग यहां हुई है तो लगातार एक- महतपून सीटे उत्तर प्रतिश की यह 13 सीटे है जहां प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी की प्रतिश्ठा तो दाओ पर लगी है साथी तीन कैबिनेट मंत्री भी है जिनके आज चुनावी रण में किस्मत जो है वो EVM में कैद हो जाएगी आप यह देख सकते हैं कि पिछली च्छे चरणों के जो मतदान हुए है उसमें सात्वी चरण का वोट परसंटेज जो है वो बहतर है वो उठा हुआ नजर आ रहा है तो इससे मान कि आप चल सकते हैं कि शाम 6 वह तर जो वोटिंग होनी है अच्छा खासा हुज़ाल वोट परसंटेज में देखा जाएगा और इस वक्त गाज़िपूर से बड़ी खबर आ रहे हैं यहां पर तीन मतदान कर्मी बिमार हो गए हैं हम आपको बता दे इससे पहले भी इस तरह की खबरे आई थी कि कुछ मतदान कर्मियों की मौत की बात भी सामने आ रहे थी आप जो गाज़िपूर से खबार है उसमें इस वक्त गर्मी अपने चरम पर है और इस गर्मी की वज़ा से हमने पहले भी देखा था कि जो लगे हो थी एलेक्शन के काम ने ड्यूटी में लगे हो थी उनकी तवियत बिगडी थी इसमें कहा ये जा रहा था कुछ की मौत भी हुई थी गर्मी की वज़ा से अब तीन ल देखें आपको बता दें कि ये मामला लोग सबाचुनाओ के मद्दान के दौधान सामने आया है जमर्या शेतर के मस्ता मद्दान के इंदर ये घटना है जहां पर पुलिस के एक एसाई और पीएसी के एक कांस्टेबिल साथ में फालोवर अचानक बिमार होकर गिर पड़े और उन्हें उसके बाद सीएसी ले जाया गया बताया जादा है कि गर्मी के चलते अचानक वो विहोस होकर गिर पड़े हैं और जिसके बाद उनको तानी सीएसी ले जाया गया है और वहाँ पर उनका इलाग जारी है जी अब फिलाल स्थित किस तरह की के तीनों की मनीश देखिया आपको बताजें कि सुबा तो मौसम बेहद खुसरवार था लेकिन नौ बजे के बाद धूप सेज हो गई है और इस धूप के चलते सेजगर्मी के चलते ही बताया जा रहा है कि ये तीनों मद्दान गीटी में लाग जानी है जी ठीक है बहुत बहुत शुक्रिया आपका मनीश जानकारी देने के लिए गाजिपूर से अमिद गंजू कुशी नगर से अशोक शोकला है राजिश चौदी प्रवक्ता बीजेपी फखरूल हसन चांद प्रवक्ता आइस पी प्रभात तरपाटी वरिश्ण पात्रकार भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं लेकिन सबसे पहले अमिद गंजू के पास चलते हैं अमेत आप गाजिपूर में है गाजिपूर में अभी खबर आई कि यहां पर एक पोलिंग बूद पर जो कुछ करमचारी ड्यूटी पर लगाए गए थे अलक्शन ड्यूटी पर उनमें से कुछ बिमार हो काई है लेकिन इसके बावजूत किस तरह पर वहां पर दान को लेकर देखिए नीलू जी मैं आपको पताना जोंको मैं पहले अपने केमरमन से कहां पूरा दिखाए है सुबह जैसे मेरे अभी सयोगी मनीश बता रहे थे कहीं ना कहीं सुबह 600 क्लॉक पर लंबा जोश देखने को मिल रहा था हूँ साथ साड़े साथ आठ साड़े पसीना इस बात का गवा है कि तापमान अब बढ़ता जा रहा है और धीरे धीरे करके लोगों की संक्या पर ऐसो पे पूरा सन्नाटा सा यहां पसा अगर हम जैसे मेरे सायोगी जमनिया विधान सभाज चेतर की बात कर रहे थे तो वहां एक उपने रिक्षा के पी एसी का ज पड़ें यहां अभी तक लगबख बताई जा रहा है अठारा परसन यह लगबख 800 के आसपास इसमें वोट है और अठारा परसन के वोट पर चुक है यह वही जगा है जहां लेक्टेन गर्णर मनों से आपसे पांच या साथ या कुछ मिन बात ओट अपना कास्ट करने आए जिसको लेकर नियूज इटिंग टिम भी यहां मौज़ब और गाउं के लोगों के अगर बात की जाए तो गाउं के लोगों ने जो यहां सपास के आचलों के अगरा बात की जाए लोगों को परिशान कर रही है और इसका अशर सीधे तौर पर मदान पर भी पढ़ रहा है अभी तक का वोट परसंटेश 9 बड़ी तक का बहतर आया लेकिन हो सकता है आने वाले समय में वोट परसंटेश जो है जरूर नीचे आया क्योंकि गर्मी अपने चरब पर है कुशी नगर से कैसी तस्वीरे आ रहे हैं कैसे यहां का बद्दान चल रहे हैं जी बिल्कुल कुशी नगर जिले की बात करें कुशी नगर लोग सभा छेतर की बात करें तो इस छेतर में जो पांच विदान सभाइं है विदान सभाओं का ओवर आल जो परसंटेश रहा है नौब जिस तक का वा उत्साथ जनक है लेकिन जैसे जैसे तपिश बढ़ रही है तो कही न कही थोड़ा सा मददाता दूर हो रहे हैं लेकिन उसके बावजूद चुकी कुशी नगर का मौसम ऐसा नहीं का का जा सकता है कि बहुत परचंड गर्मी है या भीशल गर्मी है हवा आप देख सकते हैं लंबी कतारे लगी हुई है लोगों की और मतदान को लेकर लोगों में उत्सा है महिला हो पुरिशोस लोगों में इस बात का उत्सा है कि वो अपनी सरकार चुनने जा रहे हैं तो अभी तक जो आकड़े हैं मतदान का जो प्रत्सत है वो उत्साह जनक है कुछ-कुछ-कुछ लोगों से जो लाइम में लगे हुए हैं चाहे वो महिला हो या फॉर्स राइम वोटर हो उनसे बात कर सके तो बात करिए किन मुद्दों किस साथ पहुंचे हैं क्या सूच लेकर पहुंचे हैं इस सरकार को लेकर जो नई बनने वाली है अधने प्सक्राइगे जो कटार बद्ध है युवा वोटर है और जो अधन मत्दान करने आया मिलनों को सबात करेंगी या पिस किन मुद्दों को लेकर आप करेंगी यह लेकिन मुद्दा है विकाश इसके अलावे किसी दूसरे बात करने कि या वोट क्रफिश्थ सब्सक्राइब करने की दरुबत होती हैं मेरे समझ से तोकि आम नागरी के लिए सिर्थ विकास ही एक मुद्दा होना चाहिए इस प्रथाय चाहिए कोई अधार नहीं होना चाहिए किस तरह के शरकार हो आपके हिसाब से यहां कुछ महिला है जो पंक्तिन लगी है इन लोगों से बात करेंगे कि आखिर क्या सोच रखा इन्होंने आखिर किस रिकार सोच कर मद्दान करने हैं क्या सोच रखा है आपने क्या सोच कर बोलना नहीं चारी है लेकिन जो पुरुष मद्दाता है यहांने मद्दाताओं का साफ कहना है कि विकास ही उनका मुद्दा है और यहीं सोच कर वो मद्दान करेंगे चीक है शोक शोकल बाके में लंबी-लंबी कतारे देखें जारे हैं और यह इसलिए जानकार भी कहा रहे हैं राजनेतिक विश्रेशक भी कहा रहे हैं कि वहीं जो साथवे चरन का मद्दान होगा उसमें बंपर वोट पढ़ने वाले हैं लौटिंगे आपके पास तस्वीरे चे चरनों से बहतर नजर आ रहा है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी की सीट में है इसमें उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आयतिनात की विधानसवा की सीट मौजूद हैं खुद जिस सीट से वो कभी सांसद रहे हैं वहां से रवी किशन इस बार चुनावी मैद सुबर साथ बजे के बाद से लंबी-लंबी कतारे हर एक पोलिंग भूत पर देखी जा रही है और यही कहा जा रहा है कि इस बार यानि के साथवे चरन का जो वोट परसंटेज है वो पीछे के छे चरनों के वोट परसंट का रिकॉर्ड तोड़ सकता है तो यह वो 13 सीटे हैं जहां पर आज मतदान हो रहा है दिवरिया, वारनसी, काजिपू, चंदॉली, घोसी, महराजगन, सोनभात्र, गोरपूर, बल्या, कुशिनगर, मिर्जापूर और रॉपर्स गंज और इसमें से बहुत सारी सीटे हैं अगर वारनसी के हाई प्रफाइ तो दूसरी तरफ गोरपूर, मुख्यमंत्री योग्या आदिते नाथ का कह सकते हैं कि गढ़ रा है और वो यहां से चाहेंगे कि जो उनके प्रत्याशी हैं वो जीत कर आए, रवी किशन को लेकर उन्होंने तमाम चुनाव प्रचार किये, बहुत सारे नेता प्रधार मंत् दिखा दे रहे हैं और चार जुन को चुनाव के नतीजे आएंगे लेकिन पोलिंग परसेंटेज है 13.50 है कुशी नगर में और 13.74 प्रतिशत दिवरिया में इस वक्त जो सुबह 9 बजे तक आकड़ा है वो आया है सामने जसमें बास गाओं में 10.37 प्रतिशत वोटिंग पर मतदान जा रहे हैं अलाकि सुबह सुबह मतदान काफी तेज थी और मतदान की प्रिक्रिया तेज इस ती रहे थी क्योंकि सुबह सुबह गर्मी कम होती है लोग जादा से जादा घरों से बाहर निकलते हैं लेकिन एक बार फिर से पोलिंग परसेंटेज बढ़ा है अलाकि म मतदान के कम होने के पीछे का एक कारण एक कारण ये भी है कि जो गर्मी है वो कफी जादा है और इन सब एरिया में जहां पर आज मतदान हो रहा है वहां पर भी गर्मी वीश्ण पड़ी हुई है